हेलो दोस्तों, welcome to our channel AJ Medicines. मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है liv 52 DS syrup. Liv 52 DS syrup के मैं आपको use, dose, benefit, side effect सब कुछ बताऊंगा। आप बने रहिए इस चैनल पे। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, वीडियो कर लो लाइक, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी इस चैनल पर लेके आता हूँ। तो बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो वो आप तक नोटिफिकेशन के थ्रू जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। Liv 52 DS syrup एक बहुत ही जाना माना नाम है। आप लोगों में से कई लोग इसे जानते होंगे या फिर कभी ना कभी इसका नाम सुना होगा। दोस्तों यह सिरप एक आयुर्वेदिक दवा है जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम में इसे यूज़ किया जाता है, जैसे कि फैटी लीवर। इसके अलावा और किन किन प्रॉब्लम्स में इसे यूज़ किया जाता है मैं आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा, और मैं ये भी बताऊंगा कि ये बेस्ट लीवर टॉनिक क्यों है। तो उससे पहले फ़िलहाल मैं आपको दिखाता हूँ इसकी पैकेजिंग। आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे liv 52 ds syrup, ये 100 एम एल और 200 एम एल की पैकिंग में आता है। मैं आपको 100 एम एल की पैकिंग के बारे में बता रहा हूँ। 100 एम एल की पैकिंग का प्राइस है लगभग एक सौ बीस रुपये और इसे कंपनी बनाती है हिमालय। आइए जानते हैं किन किन चीज़ों से मिलके बना हुआ है ये। इसमें होता है हिमसरा, इसमें होता है अर्जुना, इसमें होता है काकामाची, इसके अंदर होता है कासनी और भी कई जड़ी बूटियों से मिलके बना हुआ है ये। चलिए दोस्तों मैं बताता हूँ किन किन कंडीशन में इसे इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों अगर किसी को दारू पीने की वजह से लीवर को बहुत ज़्यादा क्षति पहुंची है उसमें इसे इस्तेमाल किया जाता है, या फिर किसी को पीलिया हुआ हो उसमें इसे इस्तेमाल किया जाता है, या फिर किसी को हेपेटाइटिस की प्रॉब्लम हो उसमें इसे इस्तेमाल किया जाता है, या फिर किसी को बदहजमी की प्रॉब्लम हो उसमें इसे इस्तेमाल किया जाता है, या फिर किसी को भूख नहीं लगती है बिल्कुल भी, उस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। चलिए दोस्तों मैं बताता हूँ इसे यूज़ करने का सही तरीका, यानी इसके डोज। दोस्तों इस सिरप का इस्तेमाल छः साल से बारह साल के बच्चों को आधा चम्मच सुबह आधा चम्मच शाम को खाना खाने के बाद लेना होता है, और तेरह साल से ऊपर की उम्र के लोगों को ये एक चम्मच सुबह एक चम्मच शाम को खाना वाना खाने के बाद लेना होता है। दोस्तों मेरे से बहुत लोग बोलते हैं कि सर इसे खाली पेट लिया जाता है। मैं आपको बता दूं बहुत लोग आप खाली पेट भी ले सकते हो, लेकिन कई लोगों को ऐसी दिक्कत होती है कि उन्हें पेट में जलन या फिर गैस बनने लगती है बहुत ज़्यादा, तो उस कंडीशन में जो है कि बहुत दिक्कत होने लगती है। इसीलिए मैं इस, इसे खाली पेट लेने की सलाह नहीं देता हूँ, लेकिन अगर आपको डॉक्टर देते हैं सलाह कि अगर आप खाली पेट लीजिए तो आप ले सकते हो। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि जो भी प्रोडक्ट हम यूज़ करना चाहते हैं उसके साइड इफ़ेक्ट हमें मालूम होने चाहिए, साथ साथ उसकी पूरी जानकारी भी होनी चाहिए। और अगर आपका कोई सवाल हो मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो। चाहो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए दोस्तों मैं बताता हूँ किन लोगों को अपनी मर्जी से इसे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।
छः साल से कम उम्र के बच्चों को ये सिरप अपनी मर्ज़ी से नहीं देना है और जो महिला गर्भवती हो वो भी इसका इस्तेमाल ना करें, या फिर जो महिला अपने बच्चे को स्तनपान कराती हैं वो भी इसका इस्तेमाल ना करें। अगर ये लोग इस्तेमाल करना चाहते हैं तो डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर अगर उन्हें डॉक्टर देते हैं तो इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए अब मैं बताता हूँ इससे होने वाले फ़ायदे। दोस्तों, बहुत लोगों को भूख ना लगने की प्रॉब्लम होती है, उनको बिल्कुल भी भूख नहीं लगती है, पूरे दिन में वो दो से तीन रोटी खा के पूरा दिन गुजार देते हैं। तो मैं आपको बता दूं, आप इस सिरप का सेवन करना शुरू करिए, आपकी भूख में बढ़ोतरी हो जाएगी। साथ साथ मैं आपको बता दूं, जिन लोगों को लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, जैसे कि अगर उन्हें दारू पीने की वजह से, शराब अल्कोहल वगैरह लेने की वजह से उनके लीवर को बहुत क्षति पहुंची है, तो उसको भी ये रिकवर करता है। साथ साथ जिन लोगों को हेपेटाइटिस की प्रॉब्लम होती है, वो लोग भी अगर इसका इस्तेमाल करते हैं तो उनके में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। बहुत लोगों को ऐसा होता है कि पीलिया हो जाता है, उसके बाद उनकी बिल्कुल भी भूख नहीं लगती, शरीर में एकदम ब्लड ही ख़त्म हो जाता है, तो उस कंडीशन में भी इसको दिया जाता है। तो इससे क्या होता है कि शरीर में ब्लड बनना शुरू हो जाता है और खाना पीना भी सही हो जाता है। इसके बाद उनका शरीर फिर पहले जैसा स्वस्थ हो जाता है। या फिर जिन लोगों को बदहजमी की प्रॉब्लम बहुत समय से है, कुछ भी खाते हैं तो पेट टाइट हो जाता है, बदहजमी रहती है, ऐसा लगता है पेट भरा भरा है, उल्टी सा मन करता है, तो उस कंडीशन में अगर आप इसका इस्तेमाल करते हो तो आपको बहुत जल्दी रिलीफ देखने को मिलेगा और शरीर में बदलाव भी देखने को मिलेगा। दोस्तों, कई लोगों को फैटी लीवर की प्रॉब्लम होती है, तो मैं आपको बता दूं, धीरे धीरे लीवर पे से ये फैट हटा देता है और लीवर को स्वस्थ बनाता है। दोस्तों, मैं आपको एक सलाह देना चाहूँगा, जब भी आप कोई लीवर टॉनिक पीते हो तो आप कम से कम तली भुनी चीज़ें खाएं, तेल वाली चीज़ें बिल्कुल कम कर दें और जो बाहर का फास्ट फूड है वो भी बिल्कुल बंद कर दें। आइए दोस्तों, जानते हैं अब कि ये सबसे ज़्यादा बिकने वाला लीवर टॉनिक क्यों है। क्योंकि दोस्तों, यह एक आयुर्वेदिक दवाई है और सबसे ज़्यादा डॉक्टर इसे रिकमेंड करते हैं और आपको मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाती है और हिमालय कंपनी की है, जो कि एक बहुत ही अच्छी कंपनी है, इसीलिए दवा सबसे ज़्यादा बिकती है। आइए दोस्तों, अब जानते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट। दोस्तों, वैसे तो इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहता हूँ, अगर आप इस सिरप को लेते हो और आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत होती है तो आप इस दवा को बंद कर दें और डॉक्टर से मिलें। दोस्तों, कोई भी दवाई यूज़ करने से पहले आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी दवाई यूज़ ना करें। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। शॉर्ट वीडियो लाने की कोशिश करता हूं ताकि आपका समय बचा सकूं और आसान भाषा में वीडियो लाता हूं ताकि सब तक पहुंच सकूं। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.